हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल एंजी निटिंग पर आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं बहुत ही प्यारी सी डिजाइन जैसे आप किसी भी प्रोजेक्ट पर एपलाई कर सकते हैं जैसे कि बच्चों का स्वेटर लेडिस कारडी गन जैन आदे पटार आले जैन बहुत संदर लगती है और यह डिजाइन टोटल हमारी बारा सलाइयों की डिजाइन हैं और में जैसे चैनल से हमारा यह डिजाइन है तो इसके लिए हमें 9 के मंटिपल में फंदे डालनी है और डिजाइन को सैट करनी के लिए हमें 9 के मंटिपल में फंदे डालकर 8 फंदे हमें इसमें एक्स्ट्रा लेनी है तो मैंने इसमें 9 के मंटिपल में फंदे डालनी है और 8 फंदे मैंने इसमें औ यहां पर मुझे बॉर्डर बना लिया है। इसके बाद यह रड़ाय को यहां से डाला है। इस से पहले अगर अबी तका आकशे यहां को अस यहां की सिदू का जैसे कि मैंने आपको बताया कि पहले की छह सलाइगा हमें देखिए इस तरह से इस सलाइगों सीधी बनाकर पूरा कम्प्लीट करेंगे और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना जिससे मुझे पता चले कि आपको मेरी डिजाइन अच्छी लगी और मैं आपके लिए तरह तरह के और बहुत प्यारी प्यारी से डिजाइन लेका रहा हूँ तो देखें Pahlai हमें सीधी सीधी बनाकर पप्लीट कर ली है अब यह दूसरी सलाइ देखें हमें पूरी उल्टी बनानी है तो इसी तरह से सीधी उल्टी करते हुए हम अपनी 6 सलाइब कम्प्लीट कर लेते हैं और उसके बाद मैं आपको डिजाइन डाल कर फिर दिखाती हूँ तो देखे डिजाइन की 6 सलाईं मैंने कम्प्लीट कर ली हैं तीन उल्टी और तीन सीधी अब आ गए हैं हम डिजाइन की साथ वी सलाई पर तो देखे साथ वी सलाई में मैं क्या करना है पहला फंदा हम इस तरह से उतार लेंगे दागा आगी किया इसके बाद एक दो तीन चार पाँच और ये शे शे फंदे हम उल्टे बना लेंगे अपने इसके बाद देखे हमें क्या करना है इस तरह से दागे कून पर लिया और इन तीन फंदों को देखिए इन तीन फंदों को इस तरह से उल्टा बना देंगे देखिए तीन का एक कर दिया फिर से इस तरह से धागा लिया और छे फंदे फिर से हम उल्टे बना लेंगे दो तीन चार पांच और यह देखिए छे फिर से इस तरह से धागा लिया एक फ वाला और ये के दो फंदे हो गयए फिर से धागा लिया हमारे तीन के तीन हो गया इसके बाद छय फंदे एक गया हैं इस तीन चार चार हे कि की साइट से देखे इस तरह से फिर से यह दागा इस तरह से लगाया उन और इसके बाद एक दो तेन चार पांच और देखे च्छे दागा पीछे किया और एक फंदा बना सीधा बना लेंगे ये दैंकी साथ वी सलाई कंपलीट हो गई है आप अंश्रीय वी सलाई पर इसमें देखे हैं हमें क्या करना है एक फंदा इस तरह से उतारा और इस सलाई को हमें पूरी अपनी बिलकुल उल्टी-उल्टी बना कर कंपलीट करना है तो आई हमें से पूरा उल्टा बना कर marginisión कर हो गई है पूरा उल्टा उल्डा बनाकर कंप्लीट कर लिया अब आते हैं रिजान की नाइं तरो पर दीखिए पहला फंदा इस तरह से उतार लेंगे धागा आगे किया छे फंदे उल्टे एक दो तीन चार पांच और ये छे दागा पीछे किया और तीन फंदे सीधे तीन फंदे सीधे बना लेंगे हम जो इन पहले जाली डाली ती दागा आगे किया छे फंदे उल्टे लिखे 6 फंदे उल्टे बना लिए और यह लागा पीछे किया यह तीन फंदे जिन पर हमने यह वाली हमें सीधे बना लिए दागा आगे किया, 6 फंदे हमारे उल्टे यह design की 9th row है और देखे, 9th row हमारे complete हो गई है दागा पीछे किया, 1 फंदा सीधा और देखे, 10th row हमें पूरी उल्टी-उल्टी बनाकर complete करनी है तो देखे, design की 10th row पूरी उल्टी बनाकर complete कर ली है अब आते हैं 11 तरो पर 11 तरो में देखिए मैं क्या करना है फंदा उतारा इस तरह से दागा आगे किया और 6 फंदे हमारे उल्टे 1, 2, 3, 4, 5 और ये 6 दागा पीछे किया इस तरह से देखिए इस तरह से पीछे कर लेंगे अब देखिए हमें क्या करना है इस तरह से इस धागे को गुमा कर पेड़ना है और इन तीन फंदों को हम पीछे की साइट से तीन का एक कर देंगे तीन का एक कर दिया अब देखिए हमें क्या करना है इस वाले धागे को इस तरह से देखिए इस साइट से इस तरह से गुमाते हुए देखिए और आगे धागा कर लेंगे उच्छे फंदे उल्टे बना दें तो यह हमारे फंदे तीन के तीन हो गए कि अज़े फंदे उल्टे धागा पीछे किया इस तरह से सलाई पर गुमाया और तीन का एक कर देंगे हम पीछे की साइड से सीधा बुनते हुए देखिए इस तरह से अब हमें क्या करना है देखिए उनको इस तरह से गुमाया और च्छे फंदे यह हमने अपने उल्टे बना दिये देखिए बहुत ही आसान बेजाएन है और बहुत आराम से बन जाता है फिर से दागा पीछे किया और सालाई पर इस तरह से गुमाया देखिए इस तरह से गुमाना है हमें दागा पीछे किया और तीन का एक फंदा बना देंगे देखिए इस तरह से यहां से घुमाया और 6 के 6 फंदे हमें यह उल्टे बनाने हैं देगे तागा पीछी किया एक फंदा सीधा 11 त्रो कंप्लीट हो गई है डिजाइन की टॉयल त्रो हमें पूरी उल्टी बनाकर कंप्लीट करनी है तो देखिए डिजाइन की बारमी सलाई हमने पूरी उल्टी बनाकर कंप्लीट कर ली है और टोटल 12 सलाईयों का हमारा यह डिजाइन है देखिए 12 सलाईय में कुछी इस तरह से हमारा यह डिजाइन बन कर आता है इनी बारा सलाईयों को हम बार-बार रिपीट करते जाएंगे यहां से हम फ़स्ट रोल स्टार्ट करेंगे और हमारी डिजाइन ये कुछ इस तरीके से बन कर आएगी अगर आपको मेरे डिजाइन बनाने का तरीका पसंद आया हो तो फ्लीस वीडियो को लाइक कीजेगा चनल पर पहली बार आयें तो चनल को सस्क्राइब कीजेगा और कोई भी दिख्केत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछिए और मुझे बताइए कि आपको मेरी डिजाइन कैसी लगी जिससे कि मैं आपके लिए बहुत अच्छे अच्छी डिजाइन लेका रहा हूँ थैंक यू